नमस्कार दोस्तों, जब भारत के पास 30 वर्षों तक F-35 की तरह वर्टिकल लैंडिंग करने वाला एयरक्राफ्ट मौजूद था, तो उससे एक्सपीरियंस लेकर भारत ने खुद का ऐसा ही फाइटर जेट क्यों नहीं बनाया? कौन-कौन सी खूबियां थी sea harrier jet में जो इसे इतना खास बनाती थी और इसे मजबूरी में रिटायर क्यों किया गया, ये सारी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और मैं स्वागत करता हूं आपका Amit updates चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। गौतम जी का सवाल है कि हम sea harrier जैसे जेट को इतने वर्षों तक उड़ाते रहे तो उससे एक्सपीरियंस लेकर हमने खुद का Vertical Takeoff/ लैंडिंग वाला एयरक्राफ्ट क्यों नहीं बनाया? दोस्तों F-35 fighter jet दो रीजंस की वजह से बहुत फेमस हो गया है। एक रीजन है इसकी स्टेल्थ, यानी यह रडार पर जल्दी से ट्रैक नहीं हो पाता है, और दूसरा रीजन है इसकी Vertical Takeoff/ व लैंडिंग की कैपेबिलिटी। हालांकि F-35 के तीन अलग-अलग वेरिएंट्स होते हैं और इनमें से सिर्फ F-35B variant ही Vertical Takeoff/ व लैंडिंग कर सकता है। दोस्तों भारत के पास भी F-35 की तरह ही इस तरह से वर्टिकल लैंडिंग की कैपेबिलिटी वाले sea harrier jets थे, जिन्हें कुछ वर्ष पहले ही रिटायर किया गया है। ये fighter jets INS Viraat aircraft carrier से ऑपरेट करते थे। INS Viraat aircraft carrier Britain से खरीदा गया था। इसने 30 इयर्स तक अपनी सर्विसेज दी और उसके बाद 2017 में इसे डीकमीशन करके डिसमेंटल कर दिया गया। इसी aircraft carrier के ऊपर ब्रिटेन में ही बने sea harrier jets ऑपरेट करते थे। इन्हें भी INS Viraat के साथ ही रिटायर कर दिया गया। Sea harrier jet की बात करें तो यह बेहद ही खास तरह का जेट था। यह स्की जंप सिस्टम से टेक ऑफ करता था और अपने मिशन को पूरा करके वर्टिकल लैंडिंग कर लेता था। साइज के हिसाब से यह एक छोटे आकार का लाइट वेट फाइटर जेट था। आपको जानकर हैरानी होगी कि इसका साइज और एम्प्टी वेट हमारे तेजस फाइटर जेट जितना ही था। हालांकि फिर भी यह एक इंजन वाला sea harrier jet F-35 jet की तरह ही वर्टिकल लैंडिंग की कैपेबिलिटी रखता था। इसमें रोल्स रॉयस पेगासस इंजन लगा था जो 96 किलो न्यूटन थ्रस्ट को जनरेट कर सकता था। इस जेट की सबसे खास बात यह थी कि यह बेहद कम ऊंचाई यानी सिर्फ 100 फीट की ऊंचाई पर ही 1100 किलोमीटर पर आवर की तेज स्पीड के साथ उड़ सकता था। ज्यादातर फाइटर जेट काफी ऊंचाई पर तो तेज स्पीड से उड़ लेते हैं, लेकिन कम ऊंचाई पर अच्छी तरह से परफॉर्म नहीं कर पाते हैं। लेकिन sea harrier इनसे अलग था। इसकी फेरी रेंज 3200 किलोमीटर तक थी और जरूरत पड़ने पर यह sea harrier काफी तेजी के साथ 50,000 फीट तक की ऊंचाई पर भी पहुंच जाता था। इसमें पावरफुल लॉन्ग रेंज का रडार लगा हुआ था, जिससे यह जेट काफी दूर से ही दुश्मन के naval ships को ट्रैक कर लेता था और फिर उन्हें अपनी सी ईगल मिसाइल से डिस्ट्रॉय कर देता था। दुश्मन के फाइटर जेट्स को काउंटर करने के लिए sea harrier jet में एम नाइन साइड वाइंडर व M one twenty B V R missiles को भी इंटीग्रेट किया गया था।
हालांकि भारत के पास जो सी हैरियर्स थे उनमें इन मिसाइल्स का पैकेज शामिल नहीं था। Sea harrier jet 3600 kilogram के टोटल वेट की मिसाइल्स को कैरी कर सकता था। दोस्तों, यह सही मायने में एक मल्टी रोल फाइटर जेट था। sea harrier नेवल फ्लीट को एयर सपोर्ट दे सकता था, एंटी एयर और एंटी शिप मिशंस को पूरा कर सकता था। छोटे आकार का होने के कारण और बेहद कम ऊंचाई पर उड़ने की काबिलियत की वजह से इसे ट्रैक करना काफी मुश्किल रहता था। इसीलिए यह sea harrier jet जासूसी व निगरानी के मिशंस को भी पूरा कर सकता था। अब सवाल उठता है कि sea harrier जब इतना अच्छा था, अलग-अलग तरह के मिशंस को पूरा कर सकता था, तो ये इतना सफल क्यों नहीं हो पाया? इसके कुछ रीजंस थे। पहला तो ये कि इसे जिस तरह के flat deck वाले aircraft carrier पर ऑपरेट किए जाने के लिए बनाया गया था, ऐसे ski jump based aircraft carrier की संख्या दुनिया भर में गिनी चुनी ही थी, तो इन्हें भारत के अलावा किसी देश ने खरीदा ही नहीं। इसी कारण इनकी पर यूनिट कॉस्ट काफी ज्यादा रहती थी। भारत ने भी इन जेट्स को सिर्फ इसलिए खरीदा था क्योंकि हमने INS Viraat के रूप में ब्रिटेन से ही सेकेंड हैंड aircraft carrier खरीदा था। इसके सफल नहीं होने का दूसरा रीजन था इसकी कम स्पीड। यह हर तरह के एल्टीट्यूड पर लगभग 1100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड को हासिल कर सकता था। बेहद कम ऊंचाई पर तो यह स्पीड काफी अच्छी मानी जाती है, लेकिन ज्यादा ऊंचाई पर यह स्पीड दूसरे फाइटर जेट्स के मुकाबले काफी कम है। सिर्फ इतनी स्पीड होने की वजह से ही यह दूसरे कैरियर बेस्ड फाइटर जेट्स जैसे MiG 29K, F A eighteen super hornet, S U thirty three आदि से मुकाबला नहीं कर सकता था। साथ ही कम स्पीड और कम मैन्यूवरेबल होने के कारण लड़ाई के मैदान में दुश्मन की मैक 4 स्पीड वाली बीवीआर मिसाइल्स और एयर डिफेंस सिस्टम की मिसाइल से इसे बचा पाना बेहद मुश्किल हो चुका था। sea harrier के ज्यादा सफल नहीं होने का तीसरा रीजन था इसका वेरी हाई क्रैश रेट। इसे उड़ाने के लिए हाईली स्किलफुल पायलट्स की जरूरत होती थी। इसके बावजूद भी ये जेट्स क्रैश हो जाते थे। भारत ने टोटल 30 sea harrier jets खरीदे थे, इनमें से 17 क्रैश हो चुके थे और लास्ट में सिर्फ 11 sea harrier ही इस्तेमाल लायक बचे थे। इसके रिस्की फ्लाइट कैरेक्टरिस्टिक्स को देखते हुए इन्हें रिटायर करना ही सही समझा गया। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि भारत ने अपने Vertical landing और शॉर्ट टेक ऑफ वाले sea harrier के फ्लीट को बचाने की कोशिश नहीं की। Indian Navy ने अपने sea harrier फ्लीट में और ज्यादा फाइटर जेट्स को जोड़ने के लिए 2006 में 8 रिटायर्ड सी हैरियर्स को ब्रिटिश नेवी से खरीदने की प्रोसेस शुरू की। ब्रिटिश नेवी ने रिटायर्ड sea harrier jets में से भी ब्लू विक्सन रडार को हटाने की बात की, साथ ही रडार वार्निंग रिसीवर भी हटाया जाना था। इसमें से M one twenty B V R missiles की कैपेबिलिटी भी हटाई जानी थी।
Indian Navy को यह बात अच्छी नहीं लगी और उन्होंने साफ कहा कि उन्हें अपने पास ही रखो, हमें नहीं चाहिए। Indian Navy ने अपने पास मौजूद sea harrier jets को अपग्रेड करते हुए इनमें इजरायली E L M two zero three two radar लगाए और डर्बी जैसी बीवीआर मिसाइल्स को भी इंटीग्रेट किया गया। 2014 में INS Vikramaditya aircraft carrier Indian Navy में शामिल किया गया। इसके ऊपर ऑपरेट करने वाले mig29k जेट्स की परफॉर्मेंस, स्पीड, तेज मैन्यूवर्स करने की काबिलियत को sea harrier jet से कंपेयर किया गया तो Indian Navy ने भी फाइनली 11 बचे sea harrier jets को 2016 में रिटायर कर दिया। इसके स्पेयर पार्ट्स के लिए हमें ब्रिटेन पर निर्भर रहना पड़ रहा था, जो खुद इसके प्रोडक्शन को बंद करके अमेरिकी F-35 जेट की तरफ जा चुके थे। दोस्तों, अब सवाल उठता है कि जब हमने लगभग 30 इयर्स तक ऐसा Vertical Takeoff/ लैंडिंग वाला जेट ऑपरेट किया था तो हमने इसके एक्सपीरियंस के आधार पर अपना खुद का ऐसा ही जेट क्यों नहीं बना लिया? ऐसा ना हो पाने के कुछ रीजंस हैं। सबसे बड़े रीजंस की बात करें तो उनमें से एक है हमारी एरोस्पेस इंडस्ट्री का बेस इतना मजबूत नहीं था कि हम इतने कॉम्प्लेक्स फाइटर जेट को बना सकें। बिल्कुल नए सिरे से शुरू करने के कारण अभी तक हम लाइट वेट कैटेगरी के तेजस फाइटर जेट को ही बना पाए हैं और उसमें भी बहुत लंबा समय हमें लगा है। इसीलिए sea harrier जैसे कॉम्प्लेक्स फाइटर जेट को बनाने की कोशिश नहीं की गई। इसके अलावा एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह थी कि इसके लिए जिस तरह का सुटेबल इंजन चाहिए वैसा भारत के पास अवेलेबल नहीं है। दुनिया भर में जब भी कोई फाइटर जेट बनाया जाता है तो उसके सेंटर में रखा जाता है एक खास तरह का इंजन। अगर वो हमारे पास उपलब्ध है तभी हम उस फाइटर जेट को आगे डेवलप कर सकते हैं। अगर ऐसा नहीं हो पाता है तो उस फाइटर जेट की डेवलपमेंट रुक जाती है, जैसा हमारे पहले फाइटर जेट एच एफ मरुत के साथ हुआ था। यह मैक 2 की कैपेबिलिटी वाला फाइटर जेट था, लेकिन सही तरीके का इंजन इसे कभी उपलब्ध नहीं हो सका, इसीलिए यह अपनी कैपेबिलिटी के अनुसार परफॉर्मेंस नहीं दे पाया और अंत में इसे बहुत जल्दी ही रिटायर करना पड़ा। इसके अलावा एक रीजन यह भी है कि इसकी रिक्वायरमेंट ही नहीं बची थी। हमारे पास छोटे आकार के aircraft carrier, जिन्हें हेलीकॉप्टर कैरियर्स भी कहते हैं, इस तरह के naval ships नहीं हैं जिनके ऊपर sea harrier jets को ऑपरेट करके इनकी पूरी कैपेबिलिटी का इस्तेमाल किया जा सके। हमारे पास अब जो aircraft carrier हैं वो ज्यादा कैपेबल हैं, उनका फ्लाइट डेक ज्यादा बड़ा है और इनके ऊपर से ज्यादा पावरफुल, ज्यादा बड़े साइज के फाइटर जेट्स ऑपरेट कर सकते हैं। इसके अलावा जिस तरह से इसकी technology पुरानी होती जा रही थी और इसकी स्लो स्पीड के कारण इसे लड़ाई के मैदान में दुश्मन की मिसाइल से बचाना बेहद मुश्किल हो गया था, तो इसे देखते हुए भी इस प्रोजेक्ट को स्वदेशी तौर पर तैयार करने की कोशिश नहीं की गई।
इसके अलावा इस तरह के फाइटर जेट्स का क्रैश रेट काफी ज्यादा रहता है। अब जरा मान के चलिए कि अगर हम इस तरह का कॉम्प्लेक्स जेट तैयार भी करते और टेस्टिंग के दौरान एक भी जेट अगर क्रैश हो जाता तो हमें उस प्रोजेक्ट को फाइनली बंद ही करना पड़ता। तेजस फाइटर जेट आज तक सक्सेसफुली इसीलिए चल पा रहा है क्योंकि इसका एक भी जेट आज तक क्रैश नहीं हुआ है। अगर एक भी तेजस फाइटर जेट क्रैश हुआ होता तो इसको रोकने वाली लॉबी इतनी स्ट्रांग है कि वो कैसे ना कैसे करके इस प्रोजेक्ट को बंद भी करवा सकती थी। इसके अलावा अगर इस तरह के प्रोजेक्ट को भारत बनाता भी तो इसकी कॉस्ट बहुत ज्यादा रहती क्योंकि इसका प्रोडक्शन काफी कम संख्या में होता और वर्टिकल लैंडिंग कैपेबिलिटी के कारण इसका कंपैरिजन दुनिया के सबसे बेहतरीन माने जाने वाले F-35 प्रोजेक्ट के साथ होता, जिसके साथ यह कंपेयर नहीं कर पाता। इसीलिए इसको विदेशी कस्टमर्स भी नहीं मिलते और इतनी कम संख्या में बनाने की वजह से इसकी प्रोडक्शन कॉस्ट बहुत ही ज्यादा रहती। दोस्तों, इसके अलावा जैसे जैसे नई जनरेशन के नेवल फाइटर जेट्स शामिल होते जाते हैं तो उनमें पिछली जनरेशन से ज्यादा स्पीड चाहिए, ज्यादा पेलोड कैपेसिटी चाहिए, उनका रडार ज्यादा पावरफुल होना चाहिए और इस मामले में sea harrier jet पीछे छूटता जा रहा था। आज के समय में मौजूद नेवल फाइटर जेट्स जैसे mig29k, rafale m आदि से यह कंपीट नहीं कर सकता था। इसीलिए ऐसे फाइटर जेट को बनाने की कोई सेंस नहीं बनती है जो इनका मुकाबला ना कर सके। अब हमारे पास जो aircraft carrier है उनका डेक काफी बड़ा है, इसलिए हमें स्पीड, रेंज आदि में कॉम्प्रोमाइज करने की आवश्यकता नहीं है। अब हम इनके ऊपर sea harrier से बड़े जेट्स को ऑपरेट कर सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा एक सवाल यह भी अक्सर पूछा जाता है कि इनको रिटायर करने की जगह इनको इंडियन एयरफोर्स भी तो इस्तेमाल कर सकती थी। लेकिन दोस्तों, अगर इस सवाल को ध्यान से देखें तो इसे हम इंडियन एयरफोर्स में रोल किस तरह का देते? अगर ये लाइट वेट फाइटर जेट यानी कि मिग 21 के इंटरसेप्टर का रोल करता है तो उसके लिए इसकी स्पीड ज्यादा होनी चाहिए, जबकि यह मात्र मैक 1 की स्पीड तक ही उड़ सकता है। ना ही इसकी रेंज सुखोई 30 एमकेआई और राफेल जितनी है और ना ही ये इनकी तरह इतनी ज्यादा मिसाइल्स को कैरी कर सकता है। ये बात सच जरूर है कि sea harrier अपने जमाने का सबसे एडवांस्ड फाइटर जेट कहा जाता था, इसकी कैपेबिलिटीज बेहद खास थी, लेकिन आज के जमाने के हिसाब से यह बिल्कुल आउटडेटेड हो चुका था। इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट और इसकी फ्लाइंग कॉस्ट पर आवर बहुत ही ज्यादा हो चुकी थी और फाइनली इसको रिटायर करना ही सही समझा गया। दोस्तों, उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।